नमस्कार, टोडल डीवी के खास कार्कम में आपका स्वागत है आज हम पहुंचे हैं परीदाबाद, जो पहले से ही काफी स्माच है मेट्रो की रफ्तार ने इसकी स्माचनेस को और भी जादा बढ़ा दिया है लेकिन फिर भी ये शहर अपने भीतर इस्माचिती बनाने का सपना संजोय हुए है ये सपना कितना सच होगा और उस सपने की हकीकत कैसी होगी ये देखने के लिए चलते हैं फरीदाबाद हम दोल प्लाजा से फरीदाबाद में दाखिल हुए मेट्रो का रूट बड़ी बड़ी मल्टीनेशनल कमपनियों के चमचमाते दफ्तर निर्माना धीनी मारते हैं दिल्ली को माद देते मॉल यहां की विकास की गाथा गाने के लिए काफी थी सब कुछ होने के बाद भी एक अदर आटो में पीछे तकलदी सवारियां यहां की ववस्थाओं पर पैबंद लगा रही थी शहर के भीतर यह तस्वीरें आम थी हमारी परताल का अगला पढ़ाओ इंडिस्टी सेक्टर था फरीदाबाद इस्मॉल, मीडियम और लार्ज स्केल की इंडिस्टी का सबसे बड़ा हव है यहां करीब अठारा हजार छोटी बड़ी ओधोगी के काईयां मौजूद है शहर से करोणों रुपए का कारूबार रोजाना होता है परीदाबाद को पूरे हरियाना में सबसे ज़्यादा टैक्स देने वाला शहर कहा जाता है यह शहर हर तरह का कारूबार करता है और लाखों लोगों को रोजगार देता है फरीदाबाद को स्मार्ट सिटी बनाय जाने की कलपना हो और उद्दोग पतियों की राय ना ली जाए ऐसा मुम्किन नहीं है इस वक्त हमारे साथ मौजूद है नरेंद्र गुपता जी जो की फरीदाबाद इंडिस्ट्रिस्ट एसोसियेशन के पदादिकारी है गुपता जी आपसे जानना चाहेंगे की फरीदाबाद में उद्दोग की क्या इस्टेती है देखिए हमारा लोकेशन के द्रस्टी से बहुत अच्छा दिल्ली के बहुत नजदीक हम बैठे हैं बहुत अच्छी हमारी कनेक्टिवटी है अठारा जार के लगवग हमारे टिनी, मीडियम, स्मॉल और लार्ज इंड़स्टी हैं जिसमें 26 एमेंसी भी फरीदाबाद में काम करती है करीब 5 लाग लोगों को हम रोजगारते रहे हैं फरीदाबाद का भविस बहुत उजल है, यहां बहुत अच्छी संभावना है कनेक्टिवटी, रोड की कनेक्टिवटी आपको मालूम है के NS2 पे हम इस्तित हैं, रेलवे से हम जुड़े हुए हैं यहां के उद्दोगपतियों को स्मार्ट सिटी को लेकर सरकार से बहुत उमीदे हैं, कुछ पूरी हो गई है, कुछ बाकी है फरीदाबाद में और यहां के लोगों में एक स्मार्टनेस है, वाकई में सब लोग दिल से चाहते हैं यहां की मनेजमेंट, इंडेस्टिय अजमेंट भी बहुत अच्छी एक्टिव रूप से सोशली काम करती है तो निश्टिद रूप से हम स्मार्ट सिटी में आएंगे और बहुत अच्छी संभावना इंडेस्टिय को और गुरू होने फरीदाबाद राष्टी और अंतराष्टी स्थर पर बड़ा कारूबार करता है लेकिन स्मार्ट सिटी के लिए तो हमें समस्याएं भी तराशनी थी इस वक्त हम पहुँच चुके हैं फरीदाबाद के सरकारी अस्पताल में पहले से ही स्मार्ट है देखते हैं कि यहां के हेल्थ सेक्टर में कितनी स्मार्टनेस है परिशानी है फिशर की टाइप फिशर हो रहा है और ये डॉक्ट साब दो दिन से बैठ नहीं रहे आई नहीं रहे दो दना से पताना दन कहां पर डोलते हैं दस वजे हमाज आते हैं दो वजे गए कल यहां से फरिदाबाद के सामाने अस्पताल में ये दवा वितरन केंद्र है यहां पर ढ़ेड़ सारे मरीज हैं जो कि दवा लेने के लिए मौजूद है उनसे जानने की कोशिश करते हैं कि क्या दवाएं यहां पर पूरी तरह से मिल नहीं है या नहीं अब बार से कुछ नहीं साधी मिल गई यहां पर बताई स्वांट सीटी के क्या मतलब आपकी समझ में आता और किस तरह से हल्ष सेक्टर में और अच्छा होने की उमीद आप रखते हो अब आपने देखा जो दवा वितरन केंदर पर कुछ लोग थे कुछ लोग संतुस्त नजर आये कुछ लोगों की शिकायते थी इस वक्त हमारे साथ ललन मिस्टरा जी मौजूद है जिन्होंने भी हाल फिलाल में अपने गले में किसी गांट का ओपरेशन कराया है ललन जी आप यहां पर जो चिकिस्ता सुब्ध हैं मोहिया करायी जा रही है हाँ जी इससे आप संतुस्थ हैं कैसे आपरेशन कितना दिन में हो गया अभी तीन चार दिन आये सब चेक चाक हुआ आज आपरेशन कर दिया जी अस्पताल के ही बाहर लिखा था कि अगर कोई भी सरकारी अधिकारी या करमचारी रिस्वत की मांग करे तो मुख्यमंत्री उलन दस्ते का नमबर डायल करे लेकिन ये कहीं नहीं लिखा था कि अगर अस्पताल में पानी ना आए तो शिकायत किस्से करें क्योंकि वाटर कूलर खुद ही पानी को तरस रहा था वाज बेसिन की सभाई शायद महीनों से नहीं हुई थी कुछ एमबुलेस ठी तो कुछ की हालत पंचर थी स्मार्ट सिटी का सपना लिये हम आगे बढ़ चले पुराना शहर भरी दो परिया में जाम से जूज रहा था क्योंकि पार्किंग की पनौती यहां भी थी फरीदाबाद में ये वाद यंतर की एक दुकान है ये इस दुकान के जो मालिक है वो है सर्ताज आलम जो खुद इन वाद यंतरों को तयार करते हैं बनाते हैं और उनकी रिपेरिंग का भी काम करते हैं तरह तरह की धुन इसमें से सुनाई पड़ती है ज़रची बात है कि जब ये बादे अंदर बसते हैं तो काफी मन को सकून देते हैं कुछ ऐसा ही सकून फरीदाबाद वालों को भी मिलने की उमीद है इस आस के साथ के साथ के साथ उनका सहर स्मार्ट सीटी बने सर्ता जी चर्चाएं हैं कि फरीदाबाद को स्मार्ट सीटी बनाने की योजना ह अगर इस मार्केट में बैठते हैं हम निकले यहां से तो हमें लगा कि यहां पर पार्किंग के समस्या है जाम लगा रहता है यह रोजाना का हाल है रोजाना का ही हाल है कभी आप लोगों ने अधिकारियों से बोला है कि आप लोग यहां पर कुछ ऐसा बंदोबस करें कि थोड़ा सा इंक्रोच्मेंट कम हो गाड़िया स्मूथ निकलें ताकि दुकानदारी जो है वो ठीक से हो सकते का दो तीन दफ़ाव बूला है लेकिन कोई तबज्य नहीं किसी की भी सरतांटी क्या लगता है कि अगर स्मार्ट शिटी बन गया तो स्मार्ट सीटी बनने के लिए सारी चीजे बेठर करना जरूरी है अगर अभी यह अखल तो आगे क्या होगा अब यह हल न है तो आगे तो और भी जादा प्रशानी सामने आएगी क्या लगता है कि सरकार जो है वो जो सरकारी नुमाइंदे वो जान बूच करके काम नहीं करना चाहिए अगर काम करते हैं से तो ऐसा हो नहीं सकता था सरताज आलम हमें अपने रोजाना के शहरी अग्यान की धुन सुना चुके थे अब बारी थी रेलवे स्टेशन की पड़ताल की यह स्मार्ट सहर फरीदाबाद का रेलवे स्टेशन है आप देख सकते हैं कि यह है इंट्री पॉइंट कहीं से देख करके नहीं लगता है कि किसी रेलवे स्टेशन की इंट्री इस तरह से हो सकती है लेकिन फरिदाबाद रेलवे स्टेशन की इंट्री जो है वो फिलहाल इसी कुछ इतने ही छोटे से गेट के जरीए हो रही है जहाँ पर सुरक्षा के कोई भी बंदोबस नहीं है हमने जानने की कोशिश की कि आखिर इस तरह की यहाँ पर इंट्री क्यों है तो हमें बताये गया कि दरसल यह इस स्टेशन को अपग्रेड किया जा रहा है और एक बड़ा जो है वो इंट्री पॉइंट वेटिंग हॉल और तमाम सारे जो इसमें सुभिधाय होनी चाहिए उसक का निर्माण काम यहाँ पर चला है जो की जिसे पूरा होने में अभी वक्त लगेगा हरीदाबाद रेल बेस्टेशन पर जो यात्री सुगधा है उसे आप खुश है संतुष्ट हैं कि कुछ कमी नजर आती है अब मेरे तो कमीया हैं तो देख लो यहां हर चीज़ फैसिलीटी ने मिल पार गर्मी से लोग परशान है पानी के लिए इदर अधर भठा करें यहां पर फैसिलीटी अच्छी होनी चाहिए ना जिसे साब से लोग आ रहे हैं यहां पर शेयर बड़ा हो रहा है उसे साब से इसकी यहां फैसिलीटीज नहीं है ज्यादा कमी तो खैर इस यहां पर नहीं एतनी है लेकिन यह गाड़ियों का टाइम टेबल जो लेट गाड़िया है यहां पर ऐसे कोई अशुविदा में नजर नहीं आती है मैं डेली अब डाउन करता हूं यह फरीदाबाद रेल्वे स्टेशन की टिकट विंडू है आप देख सकते हैं कि दो टिकट विंडू यहां पर चालू है एक जो है वो शाहिद महिलाओं के लिए आरक्षित है और दूसरी फूर्सों के लिए इस तरह की भीड हर रेल्वे स्टेशन पर देखने को मिलती है और कई बार तो ऐसा होता है कि कतार इतनी लंबी लगी होती है कि लोगों की ट्रेन तक छूट जाती है अगर यहां पर चूटी लाइन है तो बड़ी लाइन है यहां पर जो मुसाफिरों की तादात है वो हमें पता चली है कि 20,000 जो फरीदाबाद फरीदाबाद के यातरी हैं वो रोजाना यहां से अब डाउन करते हैं ज़र ची बात है कि 20,000 मुसाफिरों में जो है वो अगर दो ये काउंटर बने हुए हैं तो नाकाफी साबित होंगे। हम स्मार्ट सिटी का सपना लिए शहर की परताल में आगे बढ़ चले। आटो फरीदाबाद की लाइफ लाइफ लाइन है, सारे ये आटो ड्राइवर्स हैं जो हमें देख करके यहाँ पर इखटा हो गए और इन्होंने हमें बताया कि सबसे बड़ी दिक्कत यहाँ पर यह है कि एक भी आटो इस्टेंड नहीं है जिसकी वज़े से आए दिन यहाँ पर जाम भी लगता है, इन लोगों को भी जलालत जहिलनी पड़ती है क्योंकि मजबूरी है, दो पैसे के लिए इन्हें भी यहाँ पर खड़ा होना पड़ता है, मुसाफिरों का इंतजार करना पड़ता है, लेकिन इस बीच में पुलिस वाले भी परिशान करते हैं, जो प जंबर जी बगा देता हमें, यहाँ कोई सभीदानी स्टेंग है, इस वक्त हम कड़े हैं बल्लब गडब बस स्टेंग के बाहर, यहाँ पर जो समस्या है, वो सबसे बड़ी समस्या जान की है, दुकंदारों की अपनी समस्या हैं, रेडी वालों की अपनी समस्या हैं, किस त और इसकी वजह से जाम लगता है सारा, सारी समस्या यहां रेडी होगी है स्वसे जादा बसड़े के बाहर बड़ी तादात में रेडी वाले भी है जिनकी रोजी रोटी और गुजर बसर यहीं से चलता है भीया आपका क्या नाम है? राजिंदर कट्पोरं शुकरल मShima को पैसां देना पड़ता है या दुकन्दारों से कोई परीशानी कुछ नहीं कोई परशान में लगाते हैं हमयरे दुकान के सामने आपने लगा दिया तो हमारी दुकान भी प्रबाभीट हो थे टो करने यह विम्लेट कह मी रसाओ Am इसमें मदा नहीं आता जी मेरा नाम गीता अरोरा है मैं यहाँ पे काफी आदे घंटे से कड़ी बट सीएस वने का इंतिजार करें थी बाइपस बसका अब भी रिसेंटली एक दो दिन से ऐसे ही चल रहा है कि बस इस टाइम पे नहीं आ रही है अर्ली मॉर्निंग भी खड़े होते हैं हम लोग तो वहाँ भी बससका टाइम कोई फिक्स नहीं है कभी आदा घंटा कभी देड़ दो घंटा लेटी होते हैं हम करीब होगा 45 बट से इंजार कर रहे है और बदर पूर बॉडर जाना है बसे यह अगर आएंगी तो एक साथ चार चार बसे आजाएंगी और नहीं आएंगे तो एक बार बस भर के चली जाती है और पीछे सारी चार-पार बस खाली जाती है भारत में जुगाल टेकनोलोजी सबसे जाधा कारगर है आप देख सकते हैं कि बस अड़े के बाहर यानि फरीदा बाद बस अड़ा जो है उसके ठीक बाहर ये जुगाल से डिवाइडर बनाया गया है लोहे की ये एक एंगल है बड़े मोटे से जिनको 20 सड़क में रखा गया है जो आले तिर्चे पड़े हुए हैं कई बार इनसे हास्से भी हो जाते हैं लेकिन इसी जुगाल के सारे ये सड़क दो हिस्तों में बटी हुई है स्मार्टनेस की तलास में बहुत कुछ जुगाल भरू से दिखा सलक पर डिवाइडर का जुगाल आटो में बैठने का जुगाल ठेली वालों का अपना जुगाल तो सेख फरीद की नगरी यानि फरीद आबास से हमारी स्खास पेसकस में आज बस इतना ही हमें और हमारे कैमरामेंट बिद्यधरबारीक को दीजे इजाज़त और आप देखते रहिए टोटल न्यूज